नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। पूरे देश, समस्त देशवासियों को, जम्मू कश्मीर की जनता को कल यानी कि दीपावली का त्यौहार है, पहले एडवांस में हार्दिक शुभकामनाएं। आपका ये त्यौहार मंगलमय और खुशियों भरा हो। जिस तरह से आप जानते हैं, लगातार सियासत में उथल पुथल तो चलती रहती है, पर सवाल ये बड़ा है कि अगर कोई कानून निकलता, अगर कोई आदेश आता, उसे हर सियासी पार्टी को, हर सियासी नेता को उसे पालन करना होता है। जिस तरह से अगर बात करें कुछ दिन पहले की, तो महबूबा मुफ्ती जो फार्मर सीएम रह चुकी है जम्मू कश्मीर की, उन्हें उनका सरकारी बंगला खाली करने के आदेश दिए गए। उसी के चलते लगातार फार्मर मिनिस्टर जो कि हर्षदेव सिंह जी ने लगातार आवाज़ उठाई थी कि विपक्षी नेताओं के तो बंगलों, सरकारी बंगलों खाली करवाए गए। क्या अब बारी होगी भाजपा के खुद के नेता जो कितने सालों से जो मंत्री भी नहीं है, अब कोई विधायक भी नहीं है, वो भी सरकारी बंगलों का लाभ उठा रहे हैं। आखिर कब हो गए उनके पास आदेश एविक्शन के? हर्षदेव सर, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया।
हर्षदेव सर, आपने काफ़ी बार बात करें कविंदर गुप्ता जी के घर के आवास के बाहर आपने काफ़ी बार प्रदर्शन किए, और प्रदर्शन ये थे कि क्या सिर्फ जो एविक्शंस के आदेश आते हैं विपक्षी नेताओं को आते हैं, भाजपा के खुद के नेता लगातार उन्हीं जो सरकारी बंगलों में रह रहे हैं, ऐशो आराम की जिंदगी बिता रहे हैं। क्या कहेंगे आप इस संदर्भ में?
देखिए, इस संदर्भ में हमने प्रदर्शन जो है वो कविंदर गुप्ता के रेजिडेंस के बाहर भी किए और जो कमिश्नर हैं एस्टेट्स डिपार्टमेंट के, उनके बाहर भी किए। गवर्नर महोदय को भी हमने लिख कर दिया था, लेकिन ऐसा लगता है कि एक मिली भगत से जो बीजेपी है वो सरकारी बाबुओं के साथ मिलकर, ब्यूरोक्रेट्स के साथ मिलकर सरकारी संपत्तियों के ऊपर कब्जा कर रही कर रही है। हिंदुस्तान में तो बीजेपी ने अदारे बेच दिए, जो पब्लिक एसेट्स थे उनको बेच दिया, जिसका जिक्र आए दिन होता है किस तरीके से सरकारी संपत्तियों को अपने दोस्तों को बेचा जा रहा है। लेकिन जम्मू कश्मीर में तो खरीद फरोख्त भी नहीं हुई है और उसके बगैर ही इन लोगों ने सरकारी संपत्तियों के ऊपर कब्जे कर लिए हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता शायद ये समझते हैं कि जो सरकारी संपत्तियां हैं, जो टैक्स पेयर मनी से बनी हुई हैं, वो इनके बाप दादा की जागीर हैं शायद, इसीलिए वो सरकारी संपत्तियों के ऊपर काबिज हो चुके हैं। सरकारी बंगलों में के अंदर बैठ गए हैं जाकर, बगैर किसी ऑथोराइजेशन के, बगैर किसी एंटाइटलमेंट के, कोई किराया नहीं दे रहे हैं वो। ये सिर्फ कविंदर गुप्ता जी की बात नहीं है, ये उनके जो मंत्री हैं, जो उनके विधायक हैं, वो भी गैर कानूनी कब्जा किए हुए हैं, जो आज की तारीख में किसी भी सरकारी ओहदे पे नहीं है। एमएलए तो छोड़ दीजिए, बीडीसी, डीडीसी भी नहीं है, पंच या सरपंच भी नहीं है, उन लोगों ने भी मंत्रियों के बंगलों के ऊपर गैर कानूनी कब्जा किया हुआ है। और ना केवल कब्जा किया हुआ है रश्मि, बहुत एक बात ये भी यहाँ समझने की है कि उन बंगलों के अंदर जितना भी साजो सामान है वो सारा का सारा सरकारी खर्चे के ऊपर इनको मुहैया करवाया जा रहा है। जैसे फर्नीचर और फिक्सचर्स जितने हैं वहाँ, वो सारे के सारे सरकारी खजाने से खरीदे जाते हैं और इन बीजेपी के नेताओं की सेवा में लगाए जाते हैं। बहुत सारे टीवीज इनके एक एक कमरे में लगाए गए हैं। अगर 20 कमरे एक बंगले में है तो लगभग इतने ही टीवी आपको वहाँ मिलेंगे लगे हुए, और रेफ्रिजरेटर्स मिलेंगे अलग अलग कमरों में, बेड्स हैं। दूसरा लग्जरीज का जो सामान है वो टैक्स पेयर मनी से खरीदा गया है, यानी लोग टैक्स देते हैं, जनता के पैसे से खरीदा जा रहा है, जनता को सहूलियात नहीं दी जा रही है।
जनता जनता के पैसे,
अगर कहीं सड़क खराब हो जाती है मान लीजिए, तो उसको रिपेयर करने के लिए पैसे नहीं है, खड्डे जो है वो घुटने घुटने तक पड़े हैं, सरकार कहती है पैसे नहीं, लोगों को पीने के लिए पानी नहीं है, बिजली नहीं है, कई कई घंटे तक कट है, स्कूलों में मास्टर नहीं, सरकार कहती है पैसे नहीं है, लेकिन जो पैसा टैक्स के माध्यम से इकट्ठा किया जा रहा है वो इनकी खिदमत में लगाया जा रहा है। और इतने टैक्स लगा दिए हैं लोगों ने, कोई ऐसी चीज नहीं छोड़ी आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी ने जिसके ऊपर टैक्स ना लगा हो। खाने पीने की चीजों के ऊपर टैक्स, दूध दही मक्खन के ऊपर टैक्स लगा दिया, आटा दाल चावल के ऊपर टैक्स लगा दिया, और जो पैसा इकट्ठा हो रहा है उस पैसे से अगर जनता की खिदमत हो तो बात मानी जा सकती है, लेकिन वो पैसा जो लोगों से लूट खसूट की जा रही है टैक्स के नाम पर, वो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को जो है वो सुविधाएं देने में लगाया जा रहा है। अगर ये भ्रष्टाचार नहीं है तो भ्रष्टाचार होता क्या है, मैं एलजी महोदय से पूछना चाहता हूं। सबसे बड़ी भ्रष्टाचार की मिसाल यही है, और मैं पूछना चाहता हूं कि कहाँ है विजिलेंट ऑर्गेनाइजेशन। रश्मि, इसके साथ ही मैं जोड़ना चाहूंगा कि न केवल सरकारी बंगलों के ऊपर इन लोगों ने कब्जे किए हुए हैं गैरकानूनी तरीके से, बल्कि सरकारी गाड़ियों के ऊपर भी इन लोगों के कब्जे हैं। सरकारी गाड़ियां बीजेपी के छोटे छोटे वर्कर जो हैं वो उनको दी गई हैं, सिक्योरिटी की व्हीकल्स इनके छोटे छोटे वर्करों को दी गई हैं, और आठ आठ दस दस सरकारी कर्मचारी और पीएसओ इनके साथ लगाए गए हैं, जिनकी तनख्वाह सरकारी खजाने से निकलती है, टैक्स पेयर मनी से निकलती है। कहाँ है सीबीआई वाले, कहाँ है विजिलेंस वाले, कहाँ है एंटी करप्शन वाले?
क्या कोई संज्ञान इसका लेगा? या बीजेपी की नौकरी करने में सारे लगे हुए हैं आज की तारीख में? बड़ा बदकिस्मती है कि लोगों का पैसा लूटा जा रहा है, जनता का पैसा लूटा जा रहा है और विजिलेंटे ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो मूक दर्शक बनी हुई है। मैं राष्ट्रपति महोदय से कहना चाहता हूं, प्रेसिडेंट महोदया, आप तो संज्ञान लीजिए किस तरीके से लूटपाट की जा रही है, टैक्स पेयर मनी को जिस तरीके से साइफन किया जा रहा है जम्मू कश्मीर में, दूसरी मिसाल हिंदुस्तान में नहीं मिलेगी। और जैसे मैंने कहा कि बाकी प्रॉपर्टीज को तो आप बेच ही रहे हैं, उससे शायद कुछ ना कुछ सरकारी खजाने को थोड़ा बहुत मिला हो, लेकिन जम्मू कश्मीर में तो बगैर किसी पेमेंट के जो बंगलों में ये लोग रह रहे हैं, इनका रेंट नहीं दे रहे हैं। बिजली के किराए मैंने बार बार आरटीआई के माध्यम से निकाला कि कितने ही किराए, लाखों लाखों रुपया किराया एक एक बीजेपी के नेता के नाम पर था। अगर कोई आम नागरिक चंद सौ रुपए का बिजली का किराया नहीं देता है तो उसको नोटिस आता है, उसकी बिजली काट दी जाती है, उसको कहते हैं पावर थेफ्ट का केस तेरे ऊपर बनाएंगे और मुकदमा भी चलाएंगे। और बीजेपी के नेता जो है वो खुलेआम लूट कर रहे हैं। बड़ी बदकिस्मती है।
सर, कानून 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 जब बनता उसका पालन हर एक व्यक्ति को, देशवासी को, जम्मू कश्मीर की जनता की अगर बात करें या नेताओं को करना पड़ता, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक रखता हो। 2020 में स्टेट लॉ को अमेंडमेंट की गई और जिसमें कहा गया कि जितने भी पूर्व विधायक होंगे, सांसद होंगे या मंत्री होंगे, वो एंटाइटल नहीं करते कोई भी गवर्नमेंट अकोमोडेशन के लिए। तो फिर उस कानून की धज्जियां क्यों उड़ाई जा रही हैं? यानी सिर्फ विपक्षी दलों पर वो कानून लागू होता है? क्योंकि अगर कानून बनाया गया, कानून इंप्लीमेंट करने की बारी आती तो क्यों फिर सिर्फ उन्हीं के लिए होती जिन पर जो विपक्ष में बैठे हों? तो सत्ता पक्ष पर भी तो वो कानून लागू होता ना सर।
बिल्कुल बिल्कुल होता है, लेकिन यहाँ तो वो कहावत है ना कि सैया बने थानेदार, अब डर काहे का, लूट लो जितना लूट सकते हो।
<laughs> जी।
और भारतीय जनता पार्टी वाले वही कर रहे हैं।
जी।
इसलिए मैंने कहा कि ये समझते हैं कि ये सरकारी संपत्तियां और ये जो जनता का पैसा है इसको अपने बाप का माल समझकर ये लोग लूट रहे हैं। ये नाकाबिले बर्दाश्त है और इसका जवाब इनको देना पड़ेगा और हिसाब भी देना पड़ेगा आने वाले वक्त में।
यानी अगर जिसने जिसने अगर सरकारी बंगलों का फायदा लेना है, ऐशो आराम करना है, एक लग्जरी लाइफ जीनी है, तो भाजपा में शामिल हो जाए।
तो भाजपा में शामिल हो जाओ और भूल जाइए कि पूछने वाला कोई नहीं है। राष्ट्रपति महोदय के घर के बाहर भी अगर धरना लगाना पड़ा तो लगाएंगे, दिल्ली जाकर जो है धरना लगाएंगे, राष्ट्रपति महोदया को मेमोरेंडम भी देंगे कि जनता के पैसे की किस तरीके से लूट हो रही है। और हैरानगी की बात यह है, हम तो ये कहेंगे राष्ट्रपति महोदया से कि जो लोग इसमें रह रहे हैं वो तो हैं ही हैं, अनऑथोराइज्ड ऑक्यूपेंट्स हैं, उनके खिलाफ तो कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन जिन ब्यूरोक्रेट्स ने इनको अलाउ किया हुआ है उन बंगलों में रहने के लिए, उनके खिलाफ पहले कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि वो जो सिविल सर्वेंट्स हैं वो भारतीय जनता पार्टी की नौकरी कर रहे हैं आज की तारीख में, और गैर कानूनी तरीके से उनको इन्होंने इन बंगलों में रखा हुआ है, जो सरासर इलीगल है और गैर आईनी है। और उसका संज्ञान जो है अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर महोदय नहीं ले रहे हैं तो राष्ट्रपति महोदय को लेना चाहिए और इस संदर्भ में जवाबदेही तय की जानी चाहिए। और जैसे मैंने आपको कहा रश्मि, सबसे बड़ी बात यह है कि हर साल लाखों करोड़ों रुपए का सामान खरीद कर उन बंगलों में रखा जाता है।
यानी जनता के टैक्स पेयर का पैसा, जो
जनता का पैसा, जनता के टैक्स के पैसे से वो रेफ्रिजरेटर, वो टीवीज, वो फर्नीचर जो है, इतने महंगे सोफे हैं कि आप हैरान हो जाएंगी रहकर।
बिल्कुल
आप कभी किसी इस, इस ये जो गैर कानूनी रह रहे हैं बीजेपी के लोग, इनके घरों में जाकर देखिए, इनके घरों में घर नहीं है इनके, वही जिसके ऊपर इन्होंने कब्जा किया हुआ है सरकारी बिल्डिंग के ऊपर, और ना केवल बिल्डिंग्स के ऊपर कब्जे हैं, सरकारी जमीनों के ऊपर इन्होंने कब्जे किए हुए हैं, रोशनी लैंड्स के ऊपर इन्होंने कब्जे किए। और आपने सुना भी था जबकि जब बीजेपी के लोगों का नाम आया उसमें कि रोशनी स्कैम में बीजेपी के पहले बीजेपी बड़ा ढंढोरा पीटती थी, कभी किसी का नाम कभी किसी का नाम, जब इनके अपने नेता उसमें फंस गए तो खामोश हो गई। फॉरेस्ट लैंड्स के ऊपर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के कब्जे हैं और कोई इनको पूछने वाला नहीं है। लूट, लूट लो जितना लूट सकते हो, गरीब आदमी के लिए दो वक्त की रोजी मुहैया करना आज मुश्किल हो गया है। इतनी महंगाई की मार उसको दे रहे हो, इतनी टैक्स की मार उसको दे रहे हो, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं इनका हिसाब होगा आने वाले वक्त में। आप गरीब के पेट के ऊपर लात मार के उसका टैक्स वसूल रहे हो, इनको इनका इनकी तोंदें बढ़ाने के लिए और इनको सुविधाएं देने के लिए ये जनता आने वाले वक्त में कभी बर्दाश्त नहीं।
यानी दोहरा दो, दोहरा मापदंड चल रहा है। कहा था एक विधान एक निशान एक संविधान, तो लगता है दोहरा
दोहरा मापदंड नहीं है तो चोरी है, डकैती है, डे लाइट रॉबरी है, खुलेआम चोरी कर रहे हैं और कोई कहते हैं हमें कोई पूछ ही नहीं सकता, क्योंकि हमारे आका की तो दिल्ली में सरकार है और यहाँ भी हमारा ये लेफ्टिनेंट गवर्नर है, यहाँ अफसर हमारे हैं,
जी, क्योंकि वही जनता सर जी, जी सर देखिए, जिसकी जिस जिस जनता के जिस जनता के टैक्स पेयर से ऐशो आराम किया जा रहा है, वही जनता आज महंगाई की मार से जूझ रही है। वही हमारे युवा जो बेरोजगारी की मार से जूझ रहे हैं, व्यापारी वर्ग अलग से परेशान है, Dailywagers अलग से परेशान है, होमगार्ड एसपीयूज की हम बात कर रहे हैं, ऑल Jammubasedreservedcategory, वो नौकरी बचाएं या वो जान बचाएं, यानी सामने असमंजस की स्थिति बन पड़ी है।
तनख्वाह नहीं मिल रही उनको। बिल्कुल
तो पर ये यहाँ बाकी कस रहे हैं शिकंजा विपक्षी दलों पर, यानी खुद के नेताओं पर इतनी मेहरबानी क्यों?
ये
यानी अपनों पे करम, अपनों पे करम और गैरों पे जी।
देखिए रश्मि, बिल्कुल आपने बहुत ही जायज़ एक जायज़ पॉइंट जो है उभारा है कि Dailywagers को तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं है। रेगुलराइज हो जाते हैं, कहते हैं हमारे पास तनख्वाह देने के लिए सत्तर महीने के पैसे नहीं दिए गए।
सत्तर महीने की पेंडिंग है सर, उनकी अस्सी महीने की। जी।
और जो मुलाजिम हैं, जो माइग्रेंट्स हैं, वहाँ से जो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, वो कहते हैं उनको देने के लिए पैसे नहीं हैं, कॉन्ट्रैक्चुअल्स को रेगुलराइज करने के लिए पैसे नहीं हैं। और जैसे आपने नाम लिया अभी होम गार्ड्स हैं या एस पी ओज हैं, लैंड डोनर्स, C P W workers हैं, उनके लिए पैसे नहीं हैं, उनके लिए पैसे नहीं हैं।
एसपीओ हैं, लैंड ओनर्स हैं सर, सीपीडब्ल्यू वर्कर्स हैं हमारे। जी, एनएचएम के बच्चे हैं हमारे। जी। हम्म।
लेकिन जो पैसा इकट्ठा, कितने ही करोड़ों रुपया शायद अरबों में चला गया होगा जो एस्टेट्स डिपार्टमेंट में खर्चा हुआ है, इसका निकालिए, पिछले चार सालों में अरबों रुपया इकट्ठा ये जो है इनके ऊपर खर्चा हुआ होगा रश्मि।
जी बिल्कुल।
इन, इन बंगलों की जो है वो मुरम्मत करने के लिए, इनको बनाने के लिए और इनमें वो सामान मुहैया करवाने के लिए जिसमें ये नेता आज की तारीख में रह रहे हैं, अरबों रुपया आप इनकी खिदमत में लगा रहे हैं और यही पैसा इन गरीबों को तनख्वाह के शक्ल में दिया जा सकता था।
क्योंकि एस्टेट डिपार्टमेंट के ही डेली वेजर, कैजुअल लेबर, जिनको तनख्वाहें भी कई कई महीनों से नहीं मिले, वो लोग इस समय भुखमरी की कगार पर हैं, उनको देने के लिए पैसा नहीं है। नहीं, सारे हमारे जो ब-, जो लोग टैक्स पेयर हैं वो एंजॉय कर रहे हैं, ये उनकी अपनी पोजीशन की एंजॉय कर रहे हैं उनके पैसे से, पर उस जनता का क्या?
मैं कहना चाहूंगा, मैं कहना चाहूंगा इन नौजवानों से, चाहे वो डेली वेजर है, चाहे वो कॉन्ट्रैक्चुअल है, चाहे वो नेशनल यूथ कॉर्प्स के हैं, नेशनल यूथ वॉलंटियर्स हैं, एस पी ओज हैं, होम गार्ड्स हैं और दूसरे तबके के एन एच एम हैं, उनको पक्का नहीं किया, मनरेगा के आंगनवाड़ी हैं, आशा वर्कर्स हैं, उखाड़ फेंकिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार को आने वाले वक्त में।
जी जी तो किस
और जिन लोगों ने आपका पैसा खाया है, जो पैसा आपको मिलना चाहिए था, वो पैसा इनकी खिदमत में लग रहा है, जो कि एक बहुत बड़ा फ्रॉड है, एक बहुत बड़ा स्कैम है। और इस स्कैम को लेकर अगर हमें दिल्ली में भी जाकर, जैसे मैंने कहा, प्रदर्शन भी करना पड़े, कहीं भी जाना पड़े, हम चलेंगे।
सर जनता किस पर विश्वास करेगी? अब सर आए दिन आ, आए हर बार जनता को मुंह की खानी पड़ी, उनके साथ विश्वासघात हुआ है। तो किस तरह से Dailywagers की बात करें, एसपीओ की बात करें, जिनके साथ माननीय प्रधानमंत्री जी ने खुद वायदा किया था, तो आज वो लोग किस पर विश्वास करेंगे? अगर देश के प्रधानमंत्री पर उन्होंने विश्वास किया, भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत के साथ केंद्र में लाया, तो अब, अब पीछे क्या रह गया? किस पर विश्वास करेगी? क्या लगता है आने वाले इलेक्शन में जनता वोट भी देगी? क्योंकि कई बार हम जब वीडियो करते हैं, हमारे युवा, हमारी जनता लिखती है नोटा, यानी इस पर सबसे विश्वास उठ गया, तो किस पर विश्वास जताना होगा?
देखिए, बिल्कुल आपने ठीक सवाल, जो, जो प्रश्न किया, बहुत सही मुद्दा उठाया है कि प्रधानमंत्री महोदय ने बड़े-बड़े दावे उस वक्त किए थे जब वो इलेक्शन में वोट मांगने के लिए यहाँ आए, जम्मू कश्मीर में भी वो आए और उन्होंने कहा था कि नौजवानों को घर-घर में नौकरी देने की बात उस वक्त हुई, दो-दो करोड़ नौकरियां हर साल देने की बात हुई और बेरोजगारी को ख़त्म करने की बात हुई, नौजवानों का सशक्तिकरण करने की बात हुई। लेकिन हुआ क्या?
जो लोग नौकरी करते थे उनको भी निकाल दिया आपने ये कहकर कि आपके पास पैसे नहीं। और भ्रष्टाचार आपके नाक के नीचे हो रहा है। आपके लोग जो है वो भ्रष्टाचार कर रहे हैं मोदी जी, बीजेपी के लोग हैं जो गैर कानूनी तरीके से ये सब कर रहे हैं। बंगलों के ऊपर कब्जे, सरकारी गाड़ियां उन्होंने अपने कब्जे में ले रखी हैं, सिक्योरिटी की गाड़ियां उन्होंने अपने कब्जे में ले रखी हैं। और वो लोग हैं जो आज की तारीख में कुछ भी नहीं है, कानून के मुताबिक उनका कोई अधिकार नहीं बनता है। हाई कोर्ट ने भी इस संदर्भ में कहा था 2018 में ही, 4 साल पहले कहा था कि इनको कोई अधिकार नहीं है कि ये उन बंगलों में रहे, इनको फौरी तौर पर बाहर निकाल दीजिए। लेकिन इन्होंने कानून को भी अपनी जेब में डाला हुआ है। इतनी गुंडागर्दी है, इतनी तानाशाही है, आज तक किसी ने नहीं देखी होगी। आज तक हमने तो किसी सरकार, हम तो सुनते थे हिटलर राज में बहुत कुछ होता है, लेकिन यहाँ तो सारे रिकॉर्ड ही ऐसा लगता है कि इन लोगों ने तोड़ दिए हों। और इतनी बेईमानी है, इतनी चोरी है, इतना भ्रष्टाचार है, कोई संज्ञान लेने वाला नहीं है। ये भ्रष्टाचार खत्म करने के नारे सिर्फ किताबों में देते हैं, आप मीडिया में आकर देते हैं, बयान देते हैं, अखबारों में या टीवी में। हकीकत में देखिए कि आपके लोग भ्रष्टाचार में कितने फंसे हुए हैं, गर्दन गर्दन से ऊपर चला गया है काम। अब
कब सर होगी जनता की परेशानियों को, जनता को मुक्ति मिलेगी, इन सारी परेशानी हमारे युवाओं को मुक्ति मिलेगी? आखिर कौन होगा, कब आएगा वो समय सर?
देखिए, हम तो कहते हैं कि इनको उखाड़ फेंकिए, आम आदमी पार्टी को समर्थन दीजिए आने वाले वक्त में।
जी।
आम आदमी पार्टी ने करके दिखाया, दिल्ली में करके दिखाया, पंजाब में करके दिखाया, और हम, हमने भी इसलिए आम आदमी पार्टी ज्वाइन की कि एक अच्छी सोच लेकर चलें, अच्छे लोग जो हैं इकट्ठे होंगे तो बेहतरी कर सकते हैं। और अपने टाइम में हमने किया।
जी।
पैंतीस हजार नौजवानों को भर्ती करना कोई आसान बात नहीं है। 3 साल के अंदर जो मैंने किया, अपने हाथ से ऑर्डर दिए और एक एक नौजवान को पूछ करके तुझे किसी को चाय पिलाने की जरूरत तो नहीं पड़ी है। और जिसकी चर्चा जम्मू कश्मीर में तो हुई, हिंदुस्तान में और विदेश में भी हुई।
बिल्कुल सर।
और आज आप देख लीजिए कितना भ्रष्टाचार है, हर सतह के ऊपर भ्रष्टाचार है। नौजवानों को जब नौकरियां निकालते हैं तो हर लिस्ट बाद में 2-3 साल बाद क्वाश करनी पड़ती है, नौकरी तो कहीं मिल नहीं रही है। और क्वाश इसलिए कैंसिल करना पड़ती है क्योंकि भारी 25-25 लाख, 30-30 लाख रुपया ये पता लगा आपके पुलिस की भर्तियों में लिया गया है।
जी।
इसी तरीके से जो दूसरी भर्तियां थी अकाउंट्स असिस्टेंट, उनको कैंसिल करना पड़ा क्योंकि बेच दी जाती हैं, पहले ही पोस्ट बेच दी जाती हैं।
जी। जी।
तो भ्रष्टाचार के ऊपर अंकुश लगाने वाली सरकार, बड़े-बड़े दावे करने वाली सरकार जो है, और मोदी जी आप तो कहते थे कि जीरो टॉलरेंस होगी, ये ग्लैमरस स्लोगन्स देने से लोगों को आप बरगला नहीं सकते हो, बहला नहीं सकते हो। ये सारे के सारे जुमले साबित हुए हैं। और जिस तरीके से लोगों के अंदर एक गुस्से और मायूसी का माहौल है, एक निराशा का माहौल है, उसका सिला भारतीय जनता पार्टी को आने वाले वक्त में जरूर मिलेगा।
धन्यवाद हर्ष जी हमारे साथ जुड़ने के। दर्शकों, ये थे हमारे साथ Former Minister Harsh Dev Singh ji, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि आने वाले समय में जिस तरह की नीतियां अपनाई जा रही हैं, जन विरोधी नीतियां, युवा विरोधी नीतियां, आने वाले इसका खमे-, दिनों में इसका खमियाजा भाजपा को जरूर भुगतना पड़ेगा। सबसे बड़ा सवाल ये रहेगा कि जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री जी की छवि के पीछे, उनके चेहरे के पीछे जिन 25 विधायकों को, यानी जिन 25 रिप्रेजेंटेटिव्स को जनता ने चुनकर भेजा था, आज वो कहां पर हैं? आज वो कहीं भी नजर नहीं आ रहे हैं। लगातार जिन लोगों ने मोदी जी के नाम पर वोट लिया था और वोट दिया भी था जनता ने और पूरा समर्थन दिया था कि मोदी जी की जो विजन है, कहीं ना कहीं ये नेता भी उसी विजन पर चलकर आम जनता की परेशानियों का कहीं ना कहीं समाधान करेंगे। पर परेशानियों का समाधान तो दूर, जनता हमारी जो है बेरोजगारी, हमारे युवा जो उसकी मार से जूझ रहे हैं, जनता महंगाई की मार से जूझ रही है, लोग त्राही माम त्राही माम कर रहे हैं। हमारे Dailywagers आज भी नजरें गिराए हुए, All Jammubasedreservedcategoryemployees, वो जान बचाए या नौकरी बचाए, असमंजस की स्थिति बनी हुई है। Non package, non PM package, PM package नहीं, हर कोई आज परेशानी के आलम में है। जिस तरह से Harsh Dev Singh ji ने कहा कि अगर गाज गिरती है विपक्षी दलों पर ही क्यों, क्यों ज-, ये सोचा हो भाजपा ने कि कानून उनकी जागीर है, जेब में डालकर घूमते हैं, कि कानून का भी अवहेलना की जा रही है, लगातार आदेश आते हैं, यानी, आ, हाई कोर्ट के या कहें कि कोर्ट के आदेश आते उन्हें भी भाजपा के नेता नहीं मानते, तो किस तरह की दादागिरी है? यानी आप अगर कानून निकालते हैं, उस कानून का पालन करना हर एक व्यक्ति का, अ, कर्तव्य है, चाहे वो सियासी हो या नॉन सियासी हो। पर सवाल ये है कि सिर्फ भाजपा के नेताओं पर ही कर्म क्यों हो रहा है, यानी अपनों पे कर्म और गैरों पे जुल्म, ये जनाब नहीं चलेगा। चलिए देखते हैं, ये सियासत है, कुछ भी हो सकती है और सियासत को बनाने वाली आम जनता है। ये जनता ही जिनकी वजह से सरकारें बनती भी है और गिरती भी हैं। ये जनता पर छोड़ते हैं ना आने वाले समय किसे अपना समर्थन देती है और कौन सी सरकार हमारी जनता चाहेगी जो चुनिंदा सरकार आए, ताकि जम्मू कश्मीर के लोगों का भला हो। अपने कमेंट, अपने सुझाव जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।